Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूँ बहुत ही आपको पसंद आएगा और ये टेस्टी के साथ साथ बहुत दिनों तक आप इसको रख सकते हो और बच्चे से बड़े तक सभी इसको पसंद कर करेंगे। और ये जो रेसिपी है आप इसको बना करके रख लोगे ना तो आप रोटी के साथ, ब्रेड के साथ या आप चावल के साथ भी इसको खा सकते हो, ऐसे भी इसको खा सकते हो, इतना अच्छा बनता है। और अंगूर तो हेल्दी होता ही है। तो यहाँ मैं यहाँ पर मैंने लिया है अंगूर जो कि फ्रेश अंगूर है और इसको क्या करेंगे, जो जो सड़े गले हैं ना उसको निकाल देंगे। अगर जैसे सड़ा गला है कुछ थोड़ा बहुत तो उसको आप निकाल करके हटा दीजिए, इसको इस रेसिपी में नहीं लेना है। अब इसको क्या करती हूँ, तोड़ लेती हूँ। तो तोड़ करके, क्योंकि जिस समय आप बनाइए उसी समय इसको तोड़िए, आप इसको पहले से तोड़ करके नहीं रखिए, जैसे एक दो दिन पहले से तोड़ करके नहीं रखना है, बस जिस समय बनाना है उसी समय इसको तोड़ लेना है। देखिए यहाँ पे एक सड़ा हुआ है ना, उसको निकाल करके हटा देंगे। तो जैसे सड़ा गला कुछ है तो उसको आप निकाल दीजिए, जो ख़राब अंगूर है उसको निकाल करके हटा दीजिए। और देखिए इस तरह से मैं तोड़ करके सारे को निकाल लेती हूँ, मतलब तोड़ लेती हूँ सारे अंगूर को। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारे को मैंने तोड़ लिया है और जो सड़े गले थे ना सारे को मैंने निकाल दिया। अब यहाँ पे अंगूर तो गंदा है क्योंकि पाउडर पाउडर वगैरह लगे रहते हैं, तो इसको आपको धोइए उसी टाइम जब बनाना हो। तो तीन चार पानी से इसको धो लेते हैं रगड़ रगड़ के। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से मैंने तीन चार पानी से इसको रगड़ रगड़ के धो लिया ताकि थोड़ा बहुत जो पाउडर वगैरह लगे रहते हैं ना, गंदगी है सारा सारा धुल जाएगा, मक्खी वगैरह भी बैठ जाता है, तो अच्छे से धो लीजिए। तो हाफ के जी मैंने अंगूर लिया है और उसके बाद यहाँ पर लिया है ग्राइंडर जार और उसमें डाल करके, मतलब दो बार मैं इसको ग्राइंड करूँगी। हाफ के जी है तो मैं छोटा ग्राइंडर जार में ली हूँ तो इसको दो बार में ग्राइंड कर लूँगी। बिना पानी का मैंने ग्राइंड किया है। तो देख सकते हैं अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अगर आपके पास बड़ा जार है तो आप एक ही बार में डाल करके ग्राइंड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैं ये यहाँ पे बाउल ली हूँ, उसके ऊपर छन्नी रख दी हूँ और उसमें जूस जो है सारा डाल करके इसमें छान लूँगी। तो एक बार जो ग्राइंडर जार में डाल करके ग्राइंड किया है ना मैंने, उसमें डाल करके छान लिया है। तो इस तरह से इसको स्पून से इस तरह से रगड़ रगड़ के इसको छान लेंगे और जो उसका जो स्किन है ना जो निकलेगा उसको हटा देंगे। तो देखिए यहाँ पे छान लिया है और इसको थोड़ा सा और दबा दबा के छान लेंगे ताकि सारा जूस निकल जाए और जो छिलका है ना उसको मोटे पार्ट उसको हटा देंगे, उसको इसमें नहीं लेना है। तो देखिए इसको स्पून से मैंने निकाल लिया है और उसको देखिए देख सकते हैं बिल्कुल सारे जूस को मैंने छान करके इस बोल में रख लिया है। अब इसका आगे का प्रोसेस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सौ ग्राम लिया है खजूर, जो कि टोटली ऑप्शनल है, अगर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा तो और हेल्दी भी होगा। तो इसको मैंने गर्म पानी में डाल दिया है ताकि ये जो गंदगी है सारा निकल जाए और फूल जाए। तो पहले मैंने क्या किया, गर्म पानी में डाल करके इसको धो लिया था, उसके बाद गर्म पानी में फिर से डाल करके फूलने के लिए छोड़ दिया। तो जो फूल चुका है, दस मिनट हो चुका था और उसके बाद दस मिनट या पाँच मिनट में फूल जाता है। और उसके बाद इसको सारा जो बीज है उसको निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने सारे को निकाल लिया है और ये देखिए इसको मैं निकाल करके जो लास्ट में है उसको भी निकाल लेती हूँ और देखिए इस ये इसको भी निकाल लेती हूँ। तो ये जो है ना ख़राब है तो इसको भी इसको क्या मैं करती हूँ फेंक देती हूँ और जो सारे सीड है उसको फेंक देंगे, इसका कोई काम नहीं है।
तो इसको मैं हटा देती हूँ और जो खजूर है उसको ले लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने खजूर को रख लिया है, सौ ग्राम लिया है, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो कैसे ज़्यादा लेंगे मैं आगे बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पर ग्राइंडर जार लिया है, उसमें डाल देंगे खजूर को, जो बीज निकाल दिया था ना उस खजूर को लिया है। और उसके बाद इसमें डालेंगे गुड़। तो अब इसमें मैंने एक चौथाई कप लिया है गुड़। तो आप इसको या तो गुड़ के साथ बनाइए या तो चीनी के साथ बना सकते हैं, या तो आप केवल खजूर के साथ भी बना सकते हैं। बिना गुड़ का, बिना चीनी का खजूर के साथ आप इसको sugar free बना सकते हैं। इसलिए मैं बोली थी कि ज़्यादा खजूर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है काली मिर्च वन टीस्पून के बराबर, इससे बहुत ही अच्छा तीखा तीखा अच्छा टेस्ट आता है। और सौंफ लिया है वन टीस्पून, आप इसको साबुत भी ले सकते हैं। तो इसको मैं डाल करके ग्राइंड कर लेती हूँ। आप इसमें दो तीन चम्मच पानी भी डाल करके ग्राइंड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो तीन चम्मच पानी डाल दिया था ग्राइंड करने समय। उसके बाद मैं ग्राइंड की हूँ क्योंकि अच्छे से ग्राइंड नहीं हो रहा था। तो देखिए ये यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से ये ग्राइंड हो चुका है। देखिए बहुत अच्छा ग्राइंड हो चुका है ना। तो इस तरह से आप बनाओगे ना तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनेगा रेसिपी। तो देखिए यहाँ पे मैंने ग्राइंड करके रख लिया। अब यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक कढ़ाई रख दिया, उसमें वन टीस्पून के बराबर तेल लिया। कोई भी तेल ले लीजिए, सरसों का या कोई भी तेल आप जो खाते हो वो ले सकते हैं। तो मैंने मैंने ओलिव ऑयल लिया है और वन फोर टी स्पून के बराबर लिया हींग, और उसमें डाल देंगे ग्रेप्स का जूस, जो कि अंगूर का जूस बनाया था ना उसको डाल देंगे। तो आपको मैंने बताया था ना कि आप सौंफ को साबुत भी ले सकते हैं। तो इस समय आप तेल में सौंफ को डाल दीजिए और थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर दीजिए, उसके बाद जूस को डालिए। तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं, या तो ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं, या तो उसका पाउडर भी डाल सकते हैं। तो देखिए सारा जूस को मैंने डाल दिया है। अब इसको लो मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं पकाइएगा, नहीं तो क्या होगा अच्छे से ये बन नहीं पाएगा। तो लो मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है। और इसको पकाने के बाद इसको हल्का सा देखिए, इसको आप देख सकते हैं कि बिल्कुल हाफ हो चुका है और कलर भी चेंज हो चुका है और गाढ़ा भी हो चुका है। इसमें कॉर्नफ्लोर या अरारोट कुछ भी नहीं डालेंगे और ये बहुत ही अच्छा बनेगा। तो देखिए इस तरह से उसको पकाते जाएंगे और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनेगा। आप इसको बना करके रख लीजिए, होली में आपको बहुत काम आएगा। जैसे आप आ, कुछ चाट बनाते हो या कुछ और चटपटी चीज़ बनाते हो ना, उस पर आप इसको बना करके डाल सकते हो। कैसे आप बनाओगे मैं बताऊंगी आगे कि कैसे इसको डालना है। तो देखिए यहाँ पे गुड़ और जो खजूर को पीसा था ना उसको आप डाल देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारा को मैंने डाल दिया। अब इसको ग्राइंडर जार को थोड़ा सा हल्का सा पानी डाल करके इसको धो करके भी डाल दूँगी ताकि सारा चला जाए। ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा पानी सूखने में। और अब यहाँ डाले है मैंने भुना हुआ जीरा हाफ टी स्पून के बराबर और सौंठ पाउडर हाफ टी स्पून के बराबर, और यहाँ पे डाल दिया चाट मसाला वन टीस्पून। या तो आप अमचूर पाउडर डालिए या तो आप इसको अमचूर चाट मसाला डाल दीजिए और नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे काश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा हल्दी डाल दिया वन फोर टी स्पून के बराबर। और इसके बाद इसको चला करके इसको पकाएंगे।
जैसा कि मैंने बताया ना कि इसमें अमचूर पाउडर और नींबू का जूस भी डाल सकते हैं, तो आप अमचूर पाउडर डालिए या तो चाट मसाला डालिए। अगर दोनों में से कुछ भी नहीं है तो आप नींबू का जूस डाल सकते हैं। लेकिन नींबू का जूस कब डालिएगा, जब ये पूरा बन जाएगा रेसिपी तो लास्ट में गैस बंद करने के बाद डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिया है और उसके बाद इसको चला करके इसको पकने देंगे। चलाते जाएंगे और पकाते जाएंगे, बिल्कुल छोड़िएगा नहीं, और इसको चलाते जाइएगा और पकाते जाइएगा। बहुत ही टेम्पटिंग, बहुत ही टेस्टी ये बनता है। मैं बोल रही हूँ, मेरे मुँह में पानी आ रहा है। इसको मैंने टेस्ट किया ना तो तीखा कम लग रहा था, तो इसलिए मैंने रेड चिली पाउडर मैंने डाल दिया है। रेड चिली को मैंने खुद ही घर में ग्राइंड करके थोड़ा मोटा ही ग्राइंड किया, उसको डाला है हाफ टी स्पून के बराबर। अब अपने अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि काश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला था इसलिए हल्का तीखा होता है, और थोड़ी सी काली मिर्च ज़्यादा डाला था कि ताकि तीखा हो, लेकिन वैसा तीखा नहीं लग रहा था, तो इसलिए मैंने रेड चिली पाउडर डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये अगर ये रेसिपी पसंद आए ना तो मेरे वीडियो को लाइक, और अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और ये इस तरह का मैं बना रही हूँ तो आज तो लाइक बनता है, और आप इस रेसिपी को शेयर भी कीजिए ताकि सभी को होली में ये काम आए, क्योंकि आप तो समझ ही गए होंगे कि बिल्कुल इमली की चटनी जैसा ये चटनी मैं बना रही हूँ। और ये इमली, जैसे बहुत लोग इमली नहीं खाते हैं तो आप इस तरह से चटनी भी बना सकते हो अंगूर का। तो देख सकते हैं मैं स्पून डाल करके दिखाती हूँ। तो देखिए अगर ये इस तरह का कोट हो जाए ना, और देखिए फिंगर से इस तरह करेंगे तो देखिए इस तरह से दोनों मिक्स नहीं हो तो समझिए कि चटनी बहुत अच्छा तैयार हुआ है। अब यहाँ पे डाल दिया काला नमक, मैंने डालना भूल गई थी, तो काला नमक डालेंगे तो और चटपटा और अच्छा बनेगा, तो ज़रूर डालिए काला नमक को। और उसको डाल करके मिला लीजिए और उसके बाद एक दो आधा हाफ मिनट के लिए इसको पका लीजिए। और उसके बाद इसको देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर भी आया है और बहुत ही टेस्टी भी बना। और इसको दिखाती हूँ कि कैसे इसको और तरीके से चेक कर सकते हैं। देखिए इसको प्लेट में मैंने रख लिया है और इसको इस तरह से उल्टा कर, मतलब इसको खड़ा कर रही हूँ तो देरी से गिर रहा है ये। अगर देरी से गिरे तो समझिए कि बिल्कुल परफेक्ट ये चटनी बन के तैयार है। अगर जल्दी गिर जाए तो इसको अभी और पकाने की ज़रूरत है, लेकिन बहुत बिल्कुल बहुत अच्छा ये बना है तो इसलिए ये तैयार है। अब यहाँ पे लिया है भुना हुआ मेलन सीड। इससे ज़रूरी नहीं, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो छोड़ सकते हैं, लेकिन दे डालने से टेस्ट भी अच्छा लगेगा और देखने में भी अच्छा लगता है यह चटनी। और ये बहुत अच्छा अंगूर की चटनी बन चुका है। आप इमली की चटनी और अंगूर की चटनी खाएंगे ना तो दोनों में फ़र्क ही नहीं बुझाएगा, लेकिन आप इस तरह से अंगूर की चटनी बनाएंगे तो और आपको टेस्टी और हेल्दी मिलेगा। तो देख सकते हैं ये एक बोल में मैंने निकाल दिया और देख सकते हैं कितना ये क्रीमी और कितना अच्छा ये शाइनिंग कर रहा है ये चटनी। आप इस तरह से होली में बना करके रखिए। आप चाट के ऊपर या कोई भी जैसे बना रहे हो दही बड़ा तो उसके ऊपर भी डाल करके आप इसको खा सकते हैं। तो पहले से बना करके रख लीजिए, अभी दो तीन दिन है और उसको आप डाल करके रख लेंगे तो आपको इजी हो जाएगा होली समय। तो यहाँ पे मैंने बोतल को धो लिया, धो करके धूप में सुखा लिया है। सारे पानी को सुखा लीजिए और उसके बाद चटनी को रखिए ताकि आपका चटनी ख़राब नहीं हो। तो आप बोतल में भर करके इस तरह से रख दीजिए, आपको बहुत दिनों तक इसको ये खाने में काम आएगा। तो आप बहुत दिन के बाद तो ये बचेगा ही नहीं, क्योंकि कुछ दिन में एक सप्ताह भी नहीं बचेगा और आप लोग चट कर जाओगे इस तरह से बना करके रखोगे रखोगे तो। तो देखिए मैंने ढक्कन को बंद कर दिया है। आप इस तरह से अंगूर की चटनी बनाइए। आप इमली की चटनी नहीं बना करके अंगूर की चटनी बनाइए, हेल्दी चटनी, ये बहुत ही अच्छा बना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching.